Hello hello and welcome to my YouTube channel. आपको ऑलरेडी पता है कि हमने एरिक एरिक्सन को कंप्लीट किया ह्यूमन डेवलपमेंट पे। अब हमें समझना है Sigmund Freud को। तो चलिए इस वीडियो लेक्चर में हम Sigmund Freud को समझते हैं कि उसने ह्यूमन डेवलपमेंट के बारे में जो थ्योरी दी है, जो स्टेजेस दिए हैं, उन्हीं को समझते हैं। और चलते हैं स्लाइड नंबर वन की ओर। पहले कुछ बुक्स जो आपको ज़रूरी याद रखने हैं Sigmund Freud पे। 1856 से 1939 तक ये थे और Austrian neuro neurologist and founder of psychoanalysis के ये फाउंडर हैं। और इनकी जो मेन बुक्स हैं वो आपको याद रखनी है, इसको आप एक दो बार पढ़ लीजिएगा, गो थ्रू कीजिएगा तो ये आपको याद रहेंगे। The interpretation of dreams, the ego and id, three essays on the theory of sexuality, totem and taboo, studies on hysteria, dream psychology, the future of an illusion, और, और एक जो इनकी लास्ट बुक है वो नार्सिज्म पे है। ठीक है, ये बुक्स जो है ये आपको याद रखनी है, इनको एक दो बार आप पढ़ लीजिएगा ताकि आपको याद रहे। इनसे भी क्वेश्चंस आते हैं कभी-कभी, ये बुक बताइए किसने लिखी है। और कुछ इनके मेन पॉइंट्स जिनको हम याद रखेंगे। अकॉर्डिंग टू हिम इसने क्या कहा, child go through a series of psychosexual stages that leads to the development of adult personality. इसने कहा जो बच्चा होता है वो गो थ्रू होता है साइकोसेक्सुअल डेवलपमेंट। और वहाँ आपको याद है मैंने आपको क्या कहा था, एरिक एरिक्सन में उसने क्या कहा था, साइको सोशल, उसने सोशल फैक्टर, इसने सेक्सुअल फैक्टर्स पे फोकस किया था। That lead to the development, और उसी की वजह से जो इसके साइकोसेक्सुअल स्टेजेस डेवलप होते हैं, डिफरेंट इसके साइकोसेक्सुअल स्टेजेस होते हैं। जैसे बच्चे होते हैं, फिर धीरे धीरे जब वो बड़े होते हैं तो उनको जो सेक्सुअल ऑर्गन्स हैं वो डेवलप होते हैं, फिर उनके अंदर सेक्सुअल फीलिंग्स डेवलप होते हैं, फिर इंटरकोर्स की ओर वो बढ़ते हैं। तो धीरे धीरे उन्हीं की वजह से that leads to the development of adult पर उसकी वजह से ही एक इंडिविजुअल की जो डेवलपमेंट है वो उसकी पर्सनैलिटी का डेवलपमेंट होता है। ये किसने फोकस इस पे किया, साइकोसेक्सुअल, साइकोसेक्सुअल फैक्टर्स पे Sigmund Freud ने। तो एरिक एरिक्सन ने किस पे किया था, साइकोसोशल। याद रखना, इसमें कंफ्यूजन मत करना अगर ये क्वेश्चन आए किसने किस पे फोकस किया। It consists of five psychosexual stages. इसने कितने स्टेजेस दिए, फाइव स्टेजेस दिए ऑफ डेवलपमेंट, which describes, जो डिस्क्राइब हमें करते हैं, क्या डिस्क्राइब करते हैं, how personality develop, एक पर्सनैलिटी डेवलप कैसे होती है, यानी कि एक इंडिविजुअल की जो डेवलप पर्सनैलिटी होती है वो कैसे डेवलप होती है। ओके, इजी है।
और इसने एक कंसेप्ट दिया है जिसको हम बोलते हैं libido is a driving force. इसने कहा यही एक ड्राइविंग फोर्स है जिसकी वजह से इंडिविजुअल जो है वो उनके अंदर एक डेवलपमेंट होती है। उसका मतलब क्या होता है सर? इसका मतलब क्या होता है लिबिडो का मतलब? इसका मतलब होता है energy created by the survival and sexual instincts. जो आपके अंदर क्या होते हैं वो चीज़ें जो बाय नेचर आपके अंदर होती हैं, ठीक है, उसी को इसने क्या कहा, उसी को इसने क्या कहा, लिबिडो, ठीक है, L I B I D O, ठीक है, ओके। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। अब इसके स्टेजेस को समझते हैं, लेकिन उससे पहले आपको दो कंसेप्ट याद रखने हैं। एक तो लिबिडो जो वो चीज़ें हैं जो नेचुरल है आपके अंदर, ठीक है। दूसरा फिक्सेशन इसने कंसेप्ट दिया है। फिक्सेशन का मतलब क्या होता है, इफ अच्छा, अगर कभी भी अगर certain issues, if certain issues are not resolved at an appropriate stage, fixation occur. Libido का मैंने आपको बताया दिया कि नेचुरल क्वालिटीज, ठीक है। और दूसरा इसने कहा फिक्सेशन का कंसेप्ट। इसने फिक्सेशन का कंसेप्ट ये कहा, फिक्सेशन का मतलब ये होता है कि अगर कुछ इश्यूज को, कुछ सर्टन इश्यूज को एक अप्रोप्रिएट टाइम पे सॉल्व नहीं किया जाता है तो इंडिविजुअल के अंदर फिक्सेशन होता है। फिक्सेशन का मतलब होता है स्टक, वो उसी के साथ रहता है, उन चीज़ों के साथ वो हमेशा फिर रहता है। जैसे एक बच्चा दूध पी रहा है, उसकी फीडिंग हो रही है, अगर एक टाइम आने के बाद उसको उन चीज़ों से, उस चीज़ से नहीं छोड़ा जाता है तो वो जो उसकी आदत होती है मुंह से पीने की, तो वो क्या, वो कंटिन्यू रह जाती है। हम क्या बोलेंगे फिर इसके साथ क्या हो गया, फिक्सेशन। समझ आई, यानी वो स्टक रह गया उन चीज़ों के साथ, ठीक है, तो उसको बोलता है फिक्सेशन। ये दो कंसेप्ट आपको याद रखने हैं मेन। उसके बाद चलते हैं स्टेजेस पे। स्टेजेस इसने क्या कहे, पहला स्टेज जो इसने दिया उसका नाम इसने रखा ऑरल स्टेज, ठीक है। ऑरल स्टेज इसने कहा बर्थ से लेके एक साल तक, ये होता है एक ऑरल स्टेज। इसमें इसने कहा, इसको इसने कहा इरोजिनस जोन, कि इस दौरान जो इंडिविजुअल है उसका जो मेन, मेन जो इसका जोन है जहां से इसका डेवलपमेंट होता है, जिस चीज़ की वजह से इसका डेवलपमेंट होता है, जिसे ये जोन कहता है, वो कहता है इरोजिनस जोन। इरोजिनस जोन का मतलब होता है जहां से हम बोलते हैं माउथ से। ज़ीरो से एक साल तक का जो बच्चा होता है वो क्या होता है, वो उसका डेवलपमेंट जो होता है, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, वो किस जोन से होता है, वो माउथ से होता है, ठीक है, ठीक है। सर इरोजिनस का मतलब क्या होता है? इरोजिनस का मतलब होता है प्रोड्यूसिंग सेक्सुअल एक्साइटमेंट।
ये वो जोन होता है जहाँ से इसको सेक्सुअल क्या मिलता है, जो इसको प्रोड्यूस बना के देता है एक्साइटमेंट, सेक्सुअल एक्साइटमेंट, ठीक है। मैंने पहले ही कहा, Sigmund Freud ने ये कहा कि इंसान का जो डेवलपमेंट होता है, इंडिविजुअल का डेवलपमेंट, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट क्या होता है, वो साइको सेक्सुअल स्टेजेस की वजह से होता है, फैक्टर्स की वजह से होता है, सेक्सुअल स्टेजेस की वजह से होता है, ठीक है। तो ये कहता है माउथ जो है ये एक इंडिविजुअल को क्या प्रोड्यूस करके देता है, सेक्सुअल एक्साइटमेंट। ये उसको एक्साइटमेंट देता है प्रोड्यूस करके, जहाँ से इसका डेवलपमेंट होता है। तो पहला जोन क्या बनता है इसके लिए, डेवलपमेंट के लिए, एरोजेनस जोन, जिसको क्या बोलता है, माउथ बोलता है। थ्रू माउथ वो क्या प्रोड्यूस करता है, सेक्सुअल एक्साइटमेंट, ठीक है, ओके। चलिए फिर वो क्या कहता है, कहता है the primary source of interaction occurs through the mouth. ये कहता है Sigmund Freud कि जो प्राइमरी आपका सोर्स है इंटरेक्शन का, जब आप इंटरेक्ट करते हो इस वर्ल्ड से, पहले आप किससे करते हो, माउथ से करते हो। क्यों माउथ से करते हो, through the mouth, through the mouth ही आपको पहले क्या चाहिए, आपको खाना चाहिए सर्वाइव, जिंदा रहने के लिए, ठीक है। तो उसके लिए पहले जो बच्चा आता है वो कौन उसके लिए इंटरेक्ट करता है, माउथ करता है। Mouth is vital for eating, कि ज़रूरी है खाने के लिए एक इन्फेंट के लिए। और ड्राइव्स प्लेजर, जो प्लेजर वो लेता है, मज़ा जो लेता है, कहाँ से लेता है, from the aura, from the oral simulation, यानी कि कहाँ से, माउथ से, ठीक है। चलिए अब देखिए, चलो यहाँ तक तो ठीक है, ओके सर, ठीक है, ये समझ में आया कि और माउथ से ही उसका जो डेवलपमेंट होता है, वहाँ से ही वो सारा ईटिंग वीटिंग करता है, उसी से फर्स्ट इंटरेक्शन करता है, ये तो ठीक है। लेकिन नोट करके मैंने लिखा है, सॉरी नोट करके मैंने लिखा है यहाँ पे, if fixation will occur. Fixation हमने क्या कहा था, फिक्सेशन हमने कहा था अगर उसका वो सॉल्व नहीं हुआ, वो उसी के साथ स्टक रहा। Sigmund Freud ने कहा इंडिविजुअल जो है वुड have issue dependency और एग्रेशन, अगर इसको इस चीज़ के साथ फिर नहीं छोड़ा गया, यानी बच्चे का, बच्चे को जो टाइम है एक वो छोड़ने का, कि माउथ से छोड़ने का, फिर उसके बाद खुद खाने का, ठीक है, तो अगर वो उसी के साथ रहा तो उसके क्या हो गया, if oral fixation, उसको किस किस चीज़ की आदत रहती है, ड्रिंकिंग की आदत रहती है, स्मोकिंग की आदत रहती है, ईटिंग जैसे हम बोलते हैं स्मोकिंग, ईटिंग और नेल बाइटिंग, ठीक है, जो वो खाते हैं, ठीक है, वो उनको जो है अगर उनके साथ फिक्सेशन हो जाता है, वो स्टक रह जाते हैं इस चीज़ के साथ, उनको फिर इन चीज़ों की आदत लग जाती है। और उनके साथ इश्यूज़ क्या होते हैं, डिपेंडेंसी और एग्रेशन, वो क्या होते हैं, वो दूसरे पे डिपेंडेंट होते हैं, जैसे बच्चा होता है और उनके अंदर क्या डेवलप हो जाता है, एग्रेशन डेवलप हो जाता है, ठीक है। और ओरल फिक्सेशन में उनकी कौन कौन सी आदत, ड्रिंकिंग की आदत हो जाती है, स्मोकिंग की, ईटिंग की और नेल बीटिंग की, ठीक है। ये इसने पहला स्टेज कहा, किसने, Sigmund Freud ने कहा। अगर फिक्सेशन हो गया तो ये हो जाएगा, ये भी याद रखना।
सेकंड स्टेज इसने क्या कहा, सेकंड स्टेज इसने, सेकंड स्टेज का नाम इसने रखा द अनल स्टेज, ठीक है। इसको इसने कहा ये वन से तीन इयर्स तक होता है, ठीक है। अब वन से हमने पहले कहा था वो बर्थ से वन तक होगा, अब वन से स्टेज इसका दूसरा स्टेज हो गया, इंडिविजुअल बच्चे का जो पर्सनालिटी डेवलपमेंट का स्टेज होता है वो दूसरा स्टेज होता है वन से तीन साल तक। एरोजिनस जोन इसने कहा कहाँ से ये करेगा, तो ये क्या कहेगा, बाउल एंड ब्लेडर कंट्रोल, ठीक है। ब्लेडर कंट्रोल मतलब ये क्या करेगा, इसमें क्या हो गया, Sigmund Freud believed that the primary focus of the libido was to control bladder and bowel movements, यानी कि ये अपने ब्लेडर यानी जो जहाँ से ये जो इसका यानी कि जो इसका ब्लेडर है जहाँ से इसका पेशाब जो है जो निकलता है उसको कंट्रोल करने की कोशिश करेगा ये इस स्टेज में, ठीक है। जैसे हमने उसमें पढ़ पढ़ा था टॉयलेट ट्रेनिंग, ठीक है, यहाँ पे इन चीज़ों पे ये कंट्रोल करेगा। मेजर कन्फ्लिक्ट हमने क्या कहा, वही टॉयलेट ट्रेनिंग ये इस दौरान सीखेगा वन टू थर्ड स्टेज। तो जोन क्या रहेगा और इरोजिनस जोन क्या रहेगा, ब्लेडर कंट्रोल, ठीक है। ये हो गया सेकंड स्टेज, ठीक है। तो उसके बाद क्या कहता है ये, उसके बाद कहता है अच्छा अब अगर ये सक्सेसफुल हो गया, एक बच्चा जो है ये इन चीज़ों में, इस चीज़ में कंट्रोल इसमें सक्सेसफुल हो गया कि वो अनल स्टेज में क्या हो गया, उसने कंट्रोल सीखा अपने ब्लैडर को, यानी कि अपने पेशाब को रोकने का उसने उसने ये वो इसमें सक्सेसफुल हो गया, तो अकॉम्पलिशमेंट और इंडिपेंडेंसी हो जाएगा, वो इंडिपेंडेंट फील करेगा। फ्रायड सेड, और फ्रायड इसमें ये कहता है parents approach matter a lot. इस स्टेज में पेरेंट का अप्रोच मैटर करता है बहुत। कैसे इसने कहा, इसने कहा if parents will follow negative approach, अगर पेरेंट्स इसमें पॉजिटिव अप्रोच बच्चों के साथ करेंगे, यानी उनको रेनफोर्समेंट करेंगे, उनको इसमें क्या करेंगे, उसको उनको इनमें यानी उनके साथ अच्छा बिहेव करेंगे इस दौरान, तो उसमें वो बहुत मैटर करता है। तो हो सकता है कि बच्चे जो है वो ये जो ब्लेडर कंट्रोल है वो वो सीखे, ठीक है। लेकिन अगर पेरेंट्स का नेगेटिव अप्रोच रहा, कैन रिजल्ट नेगेटिव आउटकम्स, उससे क्या आएंगे, नेगेटिव आउटकम्स, पॉजिटिव रहा पॉजिटिव आउटकम्स आएंगे, ठीक है। तो फ्रायड क्या कहता है, अगर फेल हो गया तो Sigmund Freud कहता अगर बच्चा इसमें फेल हो गया, उसने ये चीज़ नहीं सीखा, कंट्रोल नहीं सीखा, अपने जो उसका पेशाब है उसको रोकने का ये इसने नहीं सीखा ये, तो उसकी वजह से क्या हो जाएगा, Sigmund Freud कहता है अनल एक्सप्लोसिव पर्सनैलिटी डेवलप हो जाएगा एक इंडिविजुअल के अंदर, ठीक है, याद रखना अनल एक्सप्लोसिव पर्सनैलिटी डेवलप हो जाएगी, जिससे हम वो जिसे वो बोलता है डिस्ट्रक्टिव पर्सनैलिटी बन जाएगी उसकी, ठीक है।
चलिए फिर उसके बाद कहता है स्टेज नंबर थर्ड कहता है Sigmund Freud, फिर स्टेज थर्ड आता है एक इंडिविजुअल का जिसे वो बोलता है फैलिक स्टेज, ठीक है। फैलिक स्टेज ये कहता है ये तीन से छः साल तक आता है। पहले हमने कहा एक से तीन, दूसरा तीन से दो, एक से तीन, दूसरा ज़ीरो से तीन, एक, एक से तीन, तीन से छः। अब इसमें ये जोन क्या देता है, ये भी कहता है इरोजिनस जोन यानी जेनिटल्स। सर जेनिटल्स क्या होते हैं? जेनिटल्स सिंपल होते हैं, ऑर्गन्स ऑफ रिप्रोडक्शन, यानी एक इंडिविजुअल के जो सेक्सुअल ऑर्गन्स है जिससे वो रिप्रोडक्शन करता है या इंटरकोर्स करता है, उन्हीं को हम बोलते हैं जेनिटल्स, ठीक है। अब ये क्या कहता है, इस स्टेज में जो लोग है, जो बच्चा होता है, वो क्या करता है, वो अपने जेनिटल्स को देखता है और primary focus of libido is genitals, यानी जो उसके अंदर की क्वालिटीज, नेचर क्वालिटीज होती है, वो सबसे ज़्यादा फोकस किस पे करता है, अपने जेनिटल्स यानी अपने सेक्स ऑर्गन्स को वो देखता है कि मेरे उसके और सॉरी हर कोई इंडिविजुअल अपने सेक्स ऑर्गन्स को देखता है। और उसके बाद वो क्या करता है, चिल्ड्रन बिगिन टू डिस्कवर, वो डिस्कवर करता है क्या, the difference between the male and female. जब वो अपने जेनिटल्स देखता है, अपने सेक्स ऑर्गन्स देखता है, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स देखता है, तो वो डिफरेंस करता है क्या वो मेल वर्ल्ड में है या फीमेल वर्ल्ड में है, ठीक है, उसको डिफरेंस पता चलती है। ओके, ठीक तो है यहाँ तक स्टेज थर्ड। लेकिन, लेकिन स्टेज थर्ड में आपको ज़रूरी जो इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखना है, Sigmund Freud ने इसमें एक कंसेप्ट दिया है, उसका नाम उसने रखा है इडिपस एंड इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स, ठीक है, इडिपस और इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स। सर ये क्या होता है, Sigmund Freud ने कहा इस स्टेज में एक चीज़ और डेवलप होती है चिल्ड्रंस में, जो जिनका पर्सनालिटी डेवलपमेंट होता है, जो स्टेज में होते हैं, उनके साथ ये होता है। इडिपस का मतलब क्या होता है, इडिपस कॉम्प्लेक्स, वो कहता है इडिपस कॉम्प्लेक्स का मतलब होता है feeling of desire for their opposite sex, jealous anger towards the same sex parents, ठीक है। वो कहता है जो लड़के हैं वो क्या करते हैं, वो अट्रैक्ट हो जाते हैं फीमेल सेक्स की ओर, ठीक है, बॉयज़ फीमेल सेक्स की ओर। वो कहता है यानी वहाँ पे फीमेल सेक्स कौन होता है, उसकी मदर होती है, वो उनकी ओर अट्रैक्ट होता है। और वो क्या फील करता है, वो फील करता है जेलिस एंगर किसके साथ, सेम सेक्स, यानी जो उसका पेरेंट होता है उसके साथ वो फील करता है जेलस, यानी उसके साथ वो जेलस एंगर उसके साथ वो फील करता है। और अट्रैक्ट किसके होता है, अपने अपोजिट सेक्स यानी जो उसकी मदर होती है, ठीक है। और वो कहता है, और दूसरा जो होता है इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स, लड़कियों में क्या होता है, उनमें होता है इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स। इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स का मतलब होता है girl sense of competition with sorry competing with her mother for the affection of her father. उसकी अफेक्शन किसकी ओर हो जाती है, उसकी अफेक्शन अपोजिट सेक्स यानी फादर की ओर हो जाती है इस दौरान। और वो जेलस फील करते हैं किसके अंदर, मदर, यानी वो खुद को ये क्या करती है, उसका वो समझती है उसका कंपटीशन किसके साथ है, मदर के साथ है, ठीक है। इसको इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स बोलता है, उसको ऑडी कॉम्प्लेक्स बोलता है, याद रखना, ठीक है, ऑडी प्लस, ठीक है।
ऑडिपस। ये याद रखना, ये किस स्टेज में होता है, फैलिक स्टेज में। ये कहता है, कौन कहता है ये, Sigmund Freud कहता है। Then उसके बाद जो लास्ट स्टेज, सॉरी जो फोर्थ स्टेज है, वो Sigmund Freud कहता है कौन सा स्टेज है, वो लेटेंट स्टेज है, ठीक है। लेटेंट स्टेज, लेटेंट स्टेज वो कहता है वो छः से कहाँ तक होता है, प्यूबर्टी, कहाँ तक, प्यूबर्टी, ठीक है, प्यूबर्टी तक होता है। जोन कौन हो, कौन सा होता है इसमें, इसमें भी इरोजिनस जोन होता है, यानी सेक्सुअल फीलिंग आर इनएक्टिव। अब तक ये कहता था कि सेक्सुअल फीलिंग डेवलप हो जाती है, लेकिन इस स्टेज में क्या कहता है Sigmund Freud, इस स्टेज में कहता है, लेटेंट पीरियड में कहता है, इस स्टेज में सुपर ईगो डेवलप होता है। सुपर ईगो वाइल जो आई इड होता है वो क्या होता है, इड जो होता है वो सरप्राइज होता है। ये इसका एक कंसेप्ट है जो मैं आपको नेक्स्ट में पढ़ाऊंगा। सोशलाइजेशन जो थियरी है इसकी, उसमें इसने एक कंसेप्ट दिया है इड, ईगो, सुपर ईगो, इसने तीन कंसेप्ट दिए हैं, ठीक है। सुपर ईगो का मतलब होता है वो इंडिविजुअल जो सोसाइटी के, सोसाइटी में कोई भी चीज़ गलत नहीं करता है, वो अकॉर्डिंग टू सोसाइटी चीज़ें करता है। इड का मतलब होता है, इड हमेशा चाहता है कि प्लेजर हासिल किया जाए। इड का मतलब होता है ये वो सोशलाइजेशन का पार्ट होता है, वो स्टेज होता है कि इसमें इंडिविजुअल चाहता है कि खाली प्लेजर चाहिए इसको, जो भी सोसाइटी में है गलत है ठीक है वो सब करो, लेकिन इंडिविजुअल को प्लेजर चाहिए, वो गलत और रॉन्ग, रॉन्ग सॉरी राइट और रॉन्ग का नहीं सोचता है। तो सुपर ईगो वो होता है जब वो राइट का भी सोचता है और रॉन्ग का भी सोचता है, ठीक है, दोनों चीज़ें ठीक सोचता है और गलत चीज़ें नहीं करता है, राइट चीज़ें करता है, तो सोसाइटी को एक्सेप्टेबल होती है। ये क्या कहता है, ये कहता है इस स्टेज में ये होता है, लेटेंट स्टेज में जो इड होता है वो सप्रेस हो जाता है, यानी वो दब जाता है। यानी इस स्टेज में एक इंडिविजुअल वो चीज़ें नहीं करता है जो उसको लगे कि ये गलत है, उसमें प्लेजर है, मज़ा है उसको, लेकिन वो नहीं करता है, ठीक है। सुपर ईगो डेवलप होता है, अगर उसमें प्लेजर है गलत है वो नहीं करेगा, अगर प्लेजर नहीं भी है ठीक है, लेकिन वो वो चीज़ करेगा, ठीक है। चलिए इसमें और क्या होता है, चिल्ड्रन डेवलप स्पेशल स्किल, और इस स्टेज में क्या बच्चे सीखते हैं, स्पेशल स्किल्स सीखते हैं, वैल्यू सीखते हैं, relationship with the person adults outside of the family, ठीक है। वो क्या सीखते हैं, रिलेशनशिप डेवलप करना बाकी लोगों के साथ outside of the family, family के बाहर से भी। Okay, in this stage sexual energy is repressed और dormant. This energy is represented but submitted into other areas. इस दो इस स्टेज में बच्चे क्या करते हैं, इस स्टेज में पर्सनैलिटी डेवलपमेंट जिसका होता है वो क्या करता है, उसके साथ ये हो जाता है जो उसकी सेक्सुअल एनर्जी है वो और एरियाज में वो यूज़ करता है। कौन कौन से एरियाज में, intellectual pursuits and social interaction. वो क्या करता है, वो इंटेलेक्चुअल परस्यूट हासिल करने के लिए, इंटेलेक्चुअल बनने के लिए उन चीज़ों वहाँ एनर्जी हासिल करता है, एजुकेशन में करता है, ठीक है, फिलॉसफी सोशल थॉट को समझने में, यानी बहुत सारे साइंटिफिक इन्वेंशंस इंटेलेक्चुअल बनने के लिए, ठीक है, काबिल या रीजनेबल एंड सोशल इंटरेक्शन, और किस में करता है, सोशल इंटरेक्शन, यानी लोगों के साथ इंटरेक्शन करने में। This stage is important, ये स्टेज इंपॉर्टेंट है क्यों, in developing of social and communication skill. और इसी स्टेज में एक इंडिविजुअल क्या सीखता है, सोशल और कम्युनिकेशन स्किल, ठीक है, कम्युनिकेट सेल्फ कर रहा है, और सेल्फ कॉन्फिडेंस भी वो किसी किस स्टेज में, इसी लेटेंट स्टेज में। कौन कहता है ये, Sigmund Freud कहता है, ठीक है। लेकिन if the fixation, अगर फिक्सेशन हो गया तो क्या होगा, रिजल्ट इन इमेच्योरिटी, यानी अगर वो इसी के साथ ही रह गया तो इसका मतलब क्या है, उसके अंदर क्या आ जाएगी, इमेच्योरिटी एंड इनएबिलिटी आ जाएगी to fulfil relations as an adult, वो रिलेशंस डेवलप नहीं कर पाएगा, ठीक है। ये स्टेज समझ आया, ये स्टेज भी बहुत ईजी है। अब लास्ट स्टेज को समझ ले, लास्ट स्टेज ये क्या कहता है, लास्ट स्टेज जो है, लास्ट स्टेज Sigmund Freud कहता है the genital stage. और जेनिटल स्टेज का मतलब क्या होता है, पहले मैंने आपको बताया जेनिटल्स क्या होते हैं। अच्छा, प्यूबर्टी टू डेथ कहाँ तक ये, फिर प्यूबर्टी टू डेथ, और इसका भी जोन क्या रहता है, इरोजिनस जोन। इरोजिनस जोन का मतलब होता है मैच्योरिंग सेक्सुअल इंटरेस्ट, जब इसके इंटरेस्ट्स क्या होते हैं, मैच्योर हो जाते हैं, ठीक है। In this life final stage, final stage में क्या होता है, इंडिविजुअल डेवलप है strong sexual interest in the opposite sex, ठीक है, उसका अपोजिट सेक्स होता है, इसके अंदर डेवलप हो जाते हैं स्ट्रॉन्ग सेक्सुअल इंटरेस्ट डेवलप हो जाते हैं, और, और क्या डेवलप हो जाता है, वेलफेयर ऑफ अदर्स भी इसी स्टेज में डेवलप हो जाता है, ठीक है। ओके, ये थी Sigmund Freud की कौन सी theory, Human Development की। कितने स्टेजेस इसने दिए हैं, पांच स्टेजेस दिए हैं, पांच क्योंकि पांचों आपको याद रखने हैं, एज आपको याद रखनी है, और ज़रूरी इसमें आपको क्या याद रखना है, इसमें आपको जोन्स याद रखने हैं। यहाँ से क्वेश्चन आते हैं, बताइए जोन्स क्या है। और इसमें जो सबसे ज़रूरी पॉइंट है वो है लिबिडो और फिक्सेशन। और सबसे इंपॉर्टेंट जो मैंने आपको थर्ड स्टेज में पढ़ाया, the phallic stage, जो फैलिक स्टेज है जेनिटल्स, उसमें क्या ऑडिफ्लस और इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स, ये याद रखने और इसके बुक्स याद रखने हैं, ये इसकी थियरी है। ओके, thanks. तो चैनल को शेयर, शेयर करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए और लाइक करते रहिए, कमेंट्स भी करते रहिए, ठीक है। Thanks, thanks to.